इसके स्टडी प्लेटफॉर्म पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हम लोग करंट अफेयर पढ़ रहे हैं जुलाई वाली क्रॉनिकल की मैगजीन से, ठीक है। तो उसमें काफ़ी टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिया है। आज जो हम लोगों को पढ़ना है वो दो टॉपिक है, बुक और स्पोर्ट्स। तो स्टार्ट करते हैं। अगर बुक की बात करें तो जो बुक है, हम्म, एक मिनट, हाँ, पहली बुक है my life as a comrade पुस्तक, my life as a comrade, इसका विमोचन आ, किया गया है। किसकी बुक है ये? तो के के शैलजा, ये केरला की हैं, इनकी आत्मकथा है के के शैलजा की, ठीक है, पहला। दूसरा, make in India 75 years of business and enterprise, ये नीति आयोग के जो पूर्व सीईओ हैं अमिताभ कांत जी, उनकी बुक है, ठीक, बस नाम याद रखिएगा। रिफ्लेक्शंस, रिफ्लेक्शंस किसकी बुक है? तो नारायण वाघुल, इन्होंने लिखा है, जबकि विमोचन किस किसने किया है? तो हमारे जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी, उन्होंने इसका विमोचन किया है, ठीक। तो तीन बुक याद रखिएगा। अदर्स की अगर और कुछ न्यूज़ की बात करें तो वाराणसी में जो लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अब ये टॉपिक आपका बन गया यूपी स्पेशल ना, पूछा जा सकता है कि जो लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो कहाँ है? तो वाराणसी में। तो वहाँ पे एक रीडिंग लाउंज बनाया गया है, मतलब ऐसा लाउंज बनाया गया है जहाँ पे लाइब्रेरी होगी, ठीक, तो जो लोग वहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। तो ये पहला है, ठीक। तो हम मैंने कल भी कहा था कि जो पहली चीज़ होती है वो इम्पॉर्टेंट हो जाती है, तो ये पहला है भारत का, तो इसको ध्यान रखिएगा। फिर अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम और एरोस्पेस प्रदर्शनी कहाँ पे हुआ है? तो मलेशिया के लैंगकावी में। अब देखिए, अब चलते हैं स्पोर्ट्स पे। स्पोर्ट्स की अगर बात करें तो स्पोर्ट्स में है ग्रैंड चेस टूर, ये हुआ है, क्या नाम है इसका? Super bet rapid and blitz Poland, ठीक, ये पोलैंड का खिताब, मतलब ग्रे ग्रैंड चेस टूर है, उसका नाम है super bet rapid and blitz Poland. इसका खिताब किसने जीता है? तो मैक्सन कॉल्सन ने, मैक्सन कॉल्सन ने जीता है और पांच बार इन्होंने जीता है इसको, ठीक है। दूसरा है मुरली श्रीशंकर, ये भारत के लंबी कूद के खिलाड़ी हैं जिनको अंतर्राष्ट्रीय कूद मीटिंग में स्वर्ण पदक मिला है, उसको ध्यान रखिएगा। और एक और है भारत के जैस्मिन एल्ड्रिन, जिनको रजत पदक मिला है, ठीक है। आगे देखें तो पाकिस्तान, आ, पाकिस्तान कह रहे हैं, सॉरी, पंजाब, पंजाब का पारंपरिक मार्शल आर्ट है, उसका नाम है गतका। तो अगर गतका पूछ लिया गया क्या है, तो गतका एक प्रकार का मार्शल आर्ट है। तो क्यों ये इम्पोर्टेंट है? क्योंकि गोवा में जो थर्टी सेवेंथ राष्ट्रीय खेल होगा उसमें इसको शामिल किया गया है। तो आपको यहाँ पे दो चीज़ याद रखनी है। पहला तो जो गतका है, गतका क्या है? पंजाब का पारंपरिक मार्शल आर्ट है। और दूसरा फैक्ट है कि जो थर्टी सेवेंथ राष्ट्रीय खेल है उसका आयोजन कहाँ होगा? गोवा में, ठीक। फिर नेक्स्ट है कि जो भाला फेंक चैंपियन है नीरज चोपड़ा, ये विश्व के नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं और ये रैंकिंग प्राप्त करने वाले ये पहले भारतीय हैं। तो ये भी इम्पोर्टेंट हो गया क्योंकि यहाँ पे भी पहला है, ठीक, पहले भारतीय। उसके बाद दूसरा न्यूज़ इन्हीं से रिलेटेड है कि इन्होंने डायमंड लीग भी जीती है। नेक्स्ट है विश्व तीरंदाजी जो कप है, ठीक है, उसमें कहाँ पर हुआ है? शंघाई में, भारत को दूसरा स्थान मिला है, ठीक है। नेक्स्ट है इटली ओपन टेनिस, ये हुआ है, इसमें पुरुष सिंगल्स में डेनियल मेदवेदेव को मिला है जो कि रसी रशिया के हैं, और महिला सिंगल्स की बात करेंगे तो एलिना रिबाकिना को मिला है जो कि कजाकिस्तान की हैं, ठीक है। नेक्स्ट ये भी इम्पॉर्टेंट है, इस टाइप का तो क्वेश्चन आता रहता है कि भारत के 82वें ग्रैंड मास्टर कौन है? तो विपुला प्रणीत, वुप्पला प्रणीत, वुप्पला प्रणीत भारत के 82वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। 15 साल के हैं ये, इनकी आयु 15 ईयर्स है और ये तेलंगाना में है, ठीक। फिर नेक्स्ट है लूका ब्रेसिल, ये स्नूकर विश्व चैंपियनशिप का इन्होंने खिताब जीता है। और लास्ट है कि Laureus sportsman of the year किसको दिया गया है? लियोनेल मेसी को। तो ये छोटी छोटी सी क्लासेस होती हैं, चार मिनट की, पाँच मिनट की, कि मतलब रोज़ आपका करंट छूटे ना, जैसे आप कहीं ट्रैवल में हो या कुछ काम कर रहे हो तो बस आप रोज़ देख लीजिए, और अगर छोटी छोटी वीडियोज़ रहेंगी तो उसको रिवाइज़ करने में भी ईजी होगा। तो इसको भी पढ़िएगा और नोट्स बना लीजिएगा।